दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप लोगों का एक बार फिर से। मैं हूं आचार्य के तिवारी। बात करेंगे कर्क लग्न या कर्क राशि वालों के लिए कौन सा ग्रह अनुकूल है और कौन सा ग्रह प्रतिकूल होता है, किस ग्रह का रत्न आपको हमेशा धारण करना चाहिए और किस ग्रह का रत्न आपको कभी भी नहीं धारण करना चाहिए। ये सारी बातें आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे, तो बने रहें हमारे साथ और देखते रहें। दोस्तों, जन्म कुंडली के प्रथम भाव को लग्न भाव कहा जाता है। किसी जातक की जन्म कुंडली का फलादेश बहुत कुछ उस जातक की कुंडली के लग्न भाव की राशि, लग्नेश एवं उसकी स्थिति, लग्न भाव में स्थित ग्रह, लग्न भाव पर दृष्टि डालने वाले ग्रह, ग्रहों की युति आदि से प्रभावित होता है। तो आइए जानते हैं कर्क लग्न के फलादेश कैसे रहेंगे। कर्क लग्न जिसका स्वामी चंद्रमा है, एक जली चलायमान या अस्थिर राशि है। विशेषतः यह स्त्री प्रवृत्ति लाभदायक तथा भावुक राशि है। इस लग्न में जन्मे जातक प्रेम विलासी और कल्पनाशील होते हैं। कर्क लग्न के जातक अत्यधिक भावुक परंतु न्यायप्रिय होते हैं। दूसरों के प्रति दया व प्रेम की भावना तथा जीवन में निरंतर आगे बढ़ने की तीव्र लालसा इनकी निजी विशेषता होती है। इनकी मानसिक शक्ति बड़ी तीव्र एवं मजबूत होती है। यह सत्यवादी तथा शुद्ध हृदय वाले होते हैं। इस लग्न वाले जातक दूसरों की राय को ज़्यादा महत्व देते हैं और इसी कारण यह गुण से इनकी समाज में मान प्रतिष्ठा बढ़ती है। लोग इनका मान सम्मान करते हैं और इनको अपना समझते हैं। ऐसे जातक अपने जीवन में उतार चढ़ाव का बहादुरी से सामना करते हैं। इन्हें अपने परिवार के सदस्यों से काफ़ी लगाव होता है और अपने घर में सुख शांति बनाए रखने के लिए हर संभव प्रयास करते हैं। यह जीवन में भौतिक सुख संसाधनों को ये स्वपरिश्रम तथा पराक्रम से अर्जित करते हैं तथा सुखपूर्वक इनका भोग भी करते हैं। ऐसे जातक यथार्थ से परे रहकर कल्पनाओं के संसार में ज़्यादा विचरण करते हैं, जिस वजह से यह काल्पनिक समस्याओं एवं डर से पीड़ित भी होते हैं। इस लग्न में जन्मे व्यक्ति गौर वर्ण तथा कोमल शारीरिक गठन के होते हैं। ये जातक विलासी, गतिशील, परिवर्तनशील एवं चंचल प्रवृत्ति वाले होते हैं। यह लचीले स्वभाव के व्यक्ति होते हैं, इसलिए हर तरह की परिस्थितियों में स्वयं को ढालने में सक्षम भी होते हैं। इनका कोई भी कार्य धन के अभाव में नहीं रुकता। सामाजिक कार्यों में भी धन व्यय करने हेतु सदैव यह आगे रहते हैं और तत्पर दिखाई देते हैं। कर्क लग्न में जन्म लेने वाले जातक प्रायः राजनेता, मंत्री, राज्याधिकारी, डॉक्टर, व्यवसायी, नाविक, प्राध्यापक अथवा इतिहासकार आदि क्षेत्रों में अपनी जीविकोपार्जन का माध्यम बनाते हैं। अब आइए दोस्तों जानते हैं इनके ग्रहों के बारे में कि कौन सा ग्रह इनके लिए अनुकूल साबित होता है तो कौन सा ग्रह इनके लिए प्रतिकूल होता है। सबसे पहले बात करेंगे आपके लग्नेश चंद्रमा के बारे में। इस लग्न में चंद्रदेव पहले घर के स्वामी बनते हैं। पहले, दूसरे, चौथे, सातवें, नवम, दसम, ग्यारहवें भाव में अपनी क्षमता के अनुसार यह शुभ फल ही प्रदान करने वाले रहेंगे। लेकिन तीसरा, पांचवा, छठा, आठवां और बारहवें भाव में यदि चंद्रमा स्थित है तो यहाँ पर कमजोर स्थिति कही जा सकती है।
ऐसा नहीं है कि आपको शुभ फल प्रदान नहीं करेंगे, लेकिन यहाँ पर आकर चंद्रमा कमज़ोर हो जाते हैं। अगर आपके लग्नेश कहीं से भी कमज़ोर स्थिति में आ जाएं तो आपको पूर्ण फल प्रदान नहीं कर पाते हैं। उनके बल को बढ़ाने के लिए उनके वैदिक मंत्रों का जाप करें या फिर चंद्र का रत्न मोती धारण करें। मोती धारण करने से आपके लग्नेश की स्थिति मजबूत होगी और आपको पूर्ण फल देने में सक्षम होंगे। और उसके साथ ही आप लोगों को सफ़ेद कपड़ों का इस्तेमाल ज़्यादा करना चाहिए, इससे भी आपके लग्नेश आपके ऊपर प्रसन्न होते हैं और आपको अच्छा फल प्रदान करते हैं। दोस्तों, दूसरे ग्रह आपके लिए बनते हैं सूर्यदेव। सूर्यदेव इस लग्न कुंडली के दूसरे भाव के स्वामी हैं। साथ ही यह दूसरे भाव के स्वामी होने के कारण मारक यहाँ पर हो जाते हैं, इसलिए सूर्यदेव कर्क लग्न में मारक ग्रह होते हैं। इस लग्न कुंडली में जब भी सूर्य महादशा चलती है तो धन का आगमन आपके लिए निश्चित रूप से होता है। अब आपके जन्म कुंडली के ऊपर निर्भर करता है कि कितनी मात्रा में होगा, लेकिन बाकी चीज़ों के लिए सूर्य यहाँ अशुभ फल देने वाले ही माने जाते हैं। अगर किसी भी कारण से सूर्य आपको अशुभ फल प्रदान कर रहे हैं तो आप सूर्य की पूजा, उनका दान करके उन्हें जल देकर उनके अशुभ फलों को कम कर सकते हैं। लेकिन सूर्य का रत्न माणिक आप लोगों को कभी भी धारण नहीं करना चाहिए, चाहे सूर्य कितने भी अच्छे या कितने ही खराब क्यों ना हो, क्योंकि कहीं ना कहीं यह आपके मारक ग्रह हैं। इनका रत्न धारण करने से आपके जीवन में सिर्फ परेशानियां ही आएंगी। तो कुल मिलाकर आप लोगों को सूर्य का रत्न माणिक कभी भी धारण नहीं करना चाहिए। दोस्तों, तीसरा ग्रह आपके लिए बनते हैं बुध। बुध इस लग्न कुंडली में तीसरे और द्वादश भाव के स्वामी होते हैं। दोनों खराब भावों के स्वामी हैं और लग्नेश चंद्रमा के अति शत्रु हैं। इस वजह से यह इस लग्न कुंडली में मारक ग्रह बन जाते हैं। इस लग्न कुंडली में बुध के महादशा व अंतर्दशा हर भाव में अशुभ फल ही देने वाली रहेगी। इस ग्रह की अशुभता इनके दान पाठ करके कम किया जा सकता है। अगर बुध देव छठे, आठवें, बारहवें भाव में विराजमान हो और चंद्रमा कहीं अगर मजबूत स्थिति में हो तो बुध देव विपरीत राजयोग में आकर शुभ फलदायक भी हो सकते हैं। इस लग्न कुंडली में बुध का रत्न पन्ना किसी भी जातक को कभी भी धारण नहीं करना चाहिए। यहाँ पर बुध का रत्न धारण करने से कोर्ट कचहरी, अस्पताल और भाइयों से मनमुटाव होने की संभावना बन जाएगी। इसलिए आप लोगों को बुध का रत्न पन्ना कभी भी नहीं पहनना चाहिए। दोस्तों, चौथा ग्रह आपके लिए बनता है शुक्र। शुक्र इस लग्न कुंडली में चौथे और ग्यारहवें भाव के स्वामी हैं। शुक्र इस लग्न कुंडली में समग्रह माने जाते हैं। अगर शुक्र लग्न भाव, दूसरा भाव, चौथा भाव, पांचवा भाव, सातवां भाव, नवम भाव और दसम भाव, साथ ही ग्यारहवें भाव में विराजमान हो तो अपनी क्षमता अनुसार अच्छा फल भी प्रदान कर सकते हैं। लेकिन साथ ही तीसरा, छठा, आठवां, बारहवें भाव में यह अपनी क्षमता अनुसार फल दे सकते हैं। अगर अच्छे फल में शुक्र देवता पड़े हों तो अपनी दशा अंतर्दशा में अच्छे फल देने में सक्षम भी होते हैं। अगर शुक्रदेव अशुभ भाव में पड़े हों तो इस ग्रह की अशुभता इनके दान पाठ करके कम किया जा सकता है। साथ ही इनका रत्न हीरा या उपल कर्क लग्न या कर्क राशि वालों को कभी भी धारण नहीं करना चाहिए। अगर शुक्र इस लग्न कुंडली में किसी भी प्रकार से अशुभ फल प्रदान कर रहे हैं तो शुक्र के उपाय करके उनके अशुभ फल को कम किया जा सकता है, लेकिन शुक्र का रत्न हीरा या उपल आपको कभी भी धारण नहीं करना चाहिए। दोस्तों, पांचवा ग्रह आपके लिए बनते हैं मंगल। इस लग्न कुंडली में मंगल देव पांचवें और दसवें भाव के स्वामी हैं और लग्नेश चंद्रमा के अति मित्र हैं, इसलिए इस लग्न कुंडली में अति योग कारक ग्रह हैं। अगर मंगल देव दूसरे, चौथे, पांचवें, सातवें, नवम, दसम भाव या ग्यारहवें भाव में विराजमान हो तो अपनी क्षमता अनुसार सदा शुभ फल ही देने वाले बन जाते हैं। लेकिन साथ ही लग्न लग्न भाव, तीसरा भाव, छठा, आठवां और बारहवें भाव में अगर मंगल देव विराजमान हो तो अपनी क्षमता के अनुसार फल प्रदान नहीं कर पाते हैं और जातक मंगल का पूर्ण फल नहीं ले पाता है। आपकी लग्न कुंडली के अनुसार मंगल देव दो अच्छे भाव, एक त्रिकोण और एक केंद्र भाव के स्वामी बनते हैं। अगर आपने मंगल को खुश कर लिया तो आपकी सारी समस्याओं का निराकरण हो जाएगा। मंगल देव आपके लिए हर प्रकार से योग कारक ग्रह हैं। अगर किसी कारणवश मंगल कमजोर स्थिति में है, चाहे वह अंश बल से कमजोर हो या फिर सूर्य के साथ अस्त हो रहे हों या पापी ग्रहों से दृष्ट हों, तो आपको उनके बल को बढ़ाने के लिए मूंगा रत्न जरूर धारण करना चाहिए। अगर आपका कर्क लग्न है या कर्क राशि है तो आपको मंगल का रत्न मूंगा पहनना चाहिए। दोस्तों, अगला ग्रह आपके लिए बनता है शनिदेव। कर्क लग्न की कुंडली में शनिदेव सातवें और आठवें भाव के स्वामी बनते हैं। लग्नेश चंद्रमा के शत्रु एवं अष्टम में होने के कारण कुंडली के अतिमारक ग्रह माने जाते हैं। कुंडली के किसी भी भाव में पड़े शनिदेव अपनी दशा अंतर्दशा में अपनी क्षमता अनुसार अशुभ फल देने वाले होते हैं। लेकिन यदि शनि आपके छठे, आठवें और बारहवें भाव में पड़े हों तो विपरीत राजयोग में आकर शुभ फल देने की क्षमता भी रखते हैं और इसके लिए लग्नेश का बलि होना भी बहुत आवश्यक होता है। अगर लग्नेश बलि नहीं होगा तो शनि अपना अच्छा फल नहीं दे पाएंगे। इस लग्न कुंडली में शनि का रत्न नीलम किसी भी कीमत पर नहीं पहनना चाहिए। अगर शनि के शुभ प्रभाव को बढ़ाना ही है तो शनि की चीज़ों का दान करके उनके मंत्रों का जाप करके शनि की अशुभता को दूर किया जा सकता है। लेकिन शनि को मजबूत बनाने के चक्कर में शनि का रत्न नीलम कभी भी आपको नहीं पहनना चाहिए। दोस्तों, आखिरी ग्रह आपके लिए बनते हैं देवगुरु बृहस्पति। कर्क लग्न और कर्क राशि की कुंडली में बृहस्पति देवता छठे और नवम भाव के स्वामी हैं एवं लग्नेश चंद्रमा के मित्र हैं। इन्हीं कारणों से बृहस्पति देव इस कुंडली में योग कारक ग्रह हो जाते हैं। पहले भाव, दूसरे भाव, चौथे भाव, पांचवें भाव, नवम भाव, दसम भाव और ग्यारहवें भाव में बृहस्पति देव अपनी दशा अंतर्दशा में अपनी क्षमता अनुसार अच्छा फल प्रदान करते हैं। लेकिन यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति छठे भाव के भी स्वामी बनते हैं। अगर किन्हीं कारणवश देवगुरु बृहस्पति छठे भाव, अष्टम भाव और द्वादश भाव में बैठ जाएं तो भी आपके विपरीत राजयोग का निर्माण करेंगे। लेकिन यहाँ पर आपके लग्नेश चंद्रमा की स्थिति देखी जाएगी। गुरु यहाँ पर कमजोर होने चाहिए। अगर ऐसी स्थिति बन जाती है तो आपको विपरीत राजयोग का निर्माण कर देंगे और उसका राजयोग का फल आपको जरूर मिलेगा। तो दोस्तों, ये जानकारी थी कर्क लग्न और कर्क राशि वालों के लिए कौन सा ग्रह प्रतिकूल होता है और कौन सा ग्रह अनुकूल होता है।
साथ ही यह आपके लिए हर प्रकार से बेहतर साबित होंगे। लेकिन इसके साथ में आपको देवगुरु बृहस्पति अगर किसी भाव से कमजोर स्थिति में पड़ रहे हैं तो आपको उनका रत्न पुखराज जरूर धारण करना चाहिए। पुखराज आपके भाग्य भाव को बढ़ाएगा, आपको हर प्रकार से सुख समृद्धि और भाग्य को मजबूत करेगा, तो आपको पुखराज रत्न जरूर धारण करना चाहिए।